जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद सब लोगों को जय हिंद भाई। तो MATHS QUIZ SHOW पढ़ो खेलो और जीतो के दूसरे चरण में मैं बीएम भारद्वाज आप सबों का ढेर सारा स्वागत करता हूं। तो इसका उद्देश्य आपका बस इतना है कि आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे और साथ ही साथ कुछ मुद्रा भी आपको मिलती रहे, इंटरेस्ट आपका बना रहे। बस दुख की बात यही है कि पिछली बार जिन्होंने इनाम जीता अभी तक पार्टी मुझे मिली नहीं है। जितने लोगों ने इनाम जीता है उसमें से किसी ने अभी तक मुझे पार्टी नहीं दी है। अब कई कुछ लोगों का जवाब हो सकता है सर इतना छोटा इनाम में कितना <clears throat> कितना आपको पार्टी दिया जाए, लेकिन नहीं भाई, इनाम इनाम होता है, इनाम इनाम है, छोटा हो चाहे बड़ा हो। <clears throat> यही इनाम आपको <clears throat> बड़े इनाम तक पहुंचाएगा। तो चलिए सबसे पहले नियम कानून एक बार फिर से बता देते हैं भाई, जो प्रक्रिया है उसकी। इसमें <clears throat> कुल प्रश्नों की संख्या दस रहेगी। प्रत्येक प्रश्नों का उत्तर देने का अधिकतम समय तीस सेकंड होगा, तीस सेकंड। प्रत्येक प्रश्नों का सही उत्तर सबसे पहले देने वाले को इक्यावन रुपये का पुरस्कार दिया जाएगा। उत्तर देते समय अपना मोबाइल नंबर, जिस प्रश्न का उत्तर देना है उसका ऑप्शंस सहित उत्तर देना होगा। जैसे कि नाम हमारा है, नाम B M B underscore, mobile number six three eight seven, छह डिजिट जो है छह, फिर क्वेश्चंस नंबर डैश, उसके बाद दूसरे का ए है तो ए, तीसरे का बी है तो बी। <clears throat> इस तरह से आपको आंसर देना होगा। और साथ ही साथ रिजल्ट इसका कब निकलता है? थर्सडे को निकलता है। हर संडे को ये पांच बजे होगा और रिजल्ट जो इसका अनाउंस होगा थर्सडे को होगा। उसके पहले पहले आप तक इनाम पहुंच जाएगा। इनाम उन्हीं को दिया जाएगा जो अपना गूगल पे नंबर या फोन पे नंबर, अपना फोटो और डिस्ट्रिक्ट का नाम यहां शेयर करेंगे। वो फोटो सहित उनको दिखाया यूट्यूब पे बताया भी जाएगा। तो सब लोग क्या तैयार हैं? जल्दी से बताइए। कॉपी पेन लेके बैठ गए हैं, क्वेश्चंस के लिए तैयार हैं सब लोग? जल्दी से बताइए, <clears throat> जल्दी से बताएं भाई। जय हिंद, जय हिंद सबको, जय हिंद भाई। जल्दी से बताइए, तैयार हैं? स्टार्ट किया जाए। सब लोग आ गए हैं, रेडी हो गए हैं कॉपी पेन लेकर के?
जब बोलूँगा तभी आंसर देना है कि क्वेश्चन नंबर वन का अब आंसर दीजिए, उसके पहले अगर आपका आंसर है उस टाइम के पहले तो वो इनवैलिड माना जाएगा, वो इनवैलिड माना जाएगा। जल्दी से बताइए, <clears throat> जल्दी से बताएँ भाई, तैयार हैं सब लोग? स्टार्ट किया जाए, <clears throat> जल्दी से बताएँ, तैयार? चलिए स्टार्ट करें। Question number first, in three dimensional geometry equation x square plus y square is equal to four is. त्रिविमीय ज्यामिति में समीकरण x square plus y square is equal to four किसको निरूपित करता है आपका? ठीक, स्फीयर, सिलेंडर, कोन या सर्कल। स्फीयर, सिलेंडर, कोन या सर्कल किसमें करता है? जल्दी से एक बार बताएँ, <clears throat> जल्दी से बताएँ भाई, क्या होगा, किसको रिप्रेजेंट करेगा? बहुत सारा आंसर आ रहा, बहुत सारा आंसर आ रहा है, बहुत सारा आंसर आ रहा है। D D D D D. Tarannum ji B बता रहे हैं, कोई फायदा नहीं दूसरे का बताने का भी, क्वेश्चन नंबर पहला का बताना है। अब बी सी डी जितना भी देखे रहे हैं गलत होगा, गलत होगा सब। <clears throat> हाँ, तो इसका सही आंसर जो है आपका बी, सिलेंडर को बताता है। किसको बताएगा? ये किसका समीकरण है? सिलेंडर का समीकरण है ये आपका। ये किसका इक्वेशन है? सिलेंडर का इक्वेशन है। थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री लिखा है। <clears throat> चलिए, तो पहले क्वेश्चंस का बहुत लोगों ने सही आंसर दिया, लेकिन बहुतों का गलत है, मुश्किल से दो चार दस लोगों का सही है। अब किनका सबसे पहले है वो तो बाद में डिसाइड होगा, देखने के बाद डिसाइड होगा हमारा। ठीक है, गलती से लिखा गया क्वेश्चन है। <laughs> चलिए, तो पहले का डी नहीं है भाई, बहुत लोग पिछले साल पूछा हुआ क्वेश्चन भी है आपका, अब पिछले बार नहीं कई बार पूछा गया है कि देखे नहीं x square plus y square बराबर चार, तुरंत सर्किल लगाया, इसको नहीं देखा क्योंकि साफ यहाँ क्या लिखा है, इन थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री लिखा हुआ है। इन थ्री डायमेंशन त्रिविमीय ज्यामिति में कह रहा, द्विविमीय ज्यामिति में जरूर ये हमारा किसका बताता है, वृत्त को बताता है, लेकिन थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में ये किसको बताएगा, सिलेंडर को बताएगा, सिलेंडर को बताएगा। <clears throat> चलिए, तो पहले क्वेश्चंस की कहानी खत्म हो गई। अब हम लोग दूसरे क्वेश्चंस पे आते हैं। अब दूसरे क्वेश्चंस की बारी हो गई, तो जल्दी से आपका बताए, दूसरे क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, Coefficient of x to the power five in the expansion of ten x, coefficient of x to the power five in the expansion of ten x. जल्दी से देखें इसका क्या होगा आंसर, जल्दी से बताइए दूसरे का क्या होगा। X पर पावर फाइव का एक्सपेंशन पूछ रहा है, सब लोग बता दीजिए, पहले देख लीजिए, देखें कौन बताते हैं, देखें भाई कौन बताते हैं। दूसरे का जल्दी से बताएं, टेन एक्स का एक्सपेंशन। अब बहुत सारा आंसर आया है, बहुत सारा। क्या है दूसरे का बी, हाँ two up by fifteen, two by fifteen, x plus x cube by three plus two by fifteen x पर पावर फाइव होता है। एक्स पर पावर एक का एक ही, एक्स पर पावर क्यूब का कितना एक बटा तीन, एक्स पर पावर पांच का कितना दो बटे पंद्रह, दो बटे पंद्रह आएगा हमारा, दो बटे पंद्रह। दूसरे का बी, हाँ बहुत लोगों ने सही दिया है। चलिए दूसरे के भी कहानी खत्म, तीसरे पे आते हैं। बहुत इसमें कठिन क्वेश्चंस नहीं रहना है आपको, बस जल्दी देना, जो अक्सर गलती करते हैं वो, इसलिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। If x square plus x plus one is equal to zero, तीसरे नंबर पे आ जाते हैं हम लोग। If x square plus x plus one is equal to zero, then value of x to the power twenty seven plus x to the power one hundred one और प्लस एक्स पर पावर टू हंड्रेड सेवनटीन। <clears throat> जल्दी से बताइए, यदि x square plus x plus one का वैल्यू जीरो हो तो x पर power 27 plus x to the power 101 plus x to the power 214 की वैल्यू क्या होगी? 214 की वैल्यू <clears throat> मेघा अग्रवाल जी ने सी दिया है, तीसरे का सी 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 सी, हाँ अरे वाह। लेकिन जो सबसे पहले वाले हो तो बाद में डिसाइड होगा। इसका आंसर बहुत लोगों ने सही दिया है, इसका आंसर बहुत लोगों ने सही दिया है। आंसर क्या होगा? जीरो, एकदम सही। X square plus x plus one है, यानी एक्स का वैल्यू या तो ओमेगा या तो ओमेगा स्क्वायर होगा। तो ओमेगा पर पावर 27, ओमेगा पर पावर 101 और ओमेगा पर पावर 214। ओमेगा पे पावर है तो क्या करते हैं, तीन से भाग देते हैं, तीन से कट जाए तो कितना एक, तीन से काटने पे एक बचे तो ओमेगा ही, दो बचे तो ओमेगा स्क्वायर। ये वन होगा, ये ओमेगा स्क्वायर होगा और ये ओमेगा होगा हमारा, one plus omega plus omega square की वैल्यू जीरो। हाँ सही है। क्वेश्चन तीसरे का ऑप्शन नंबर सी जो है एकदम सही है। क्वेश्चन तीसरे का क्वेश्चन नंबर सी जो है वो सही है। बहुत लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। चलिए बहुत बहुत बधाई हो आपको। <clears throat> ये माइनस यहां लगा हुआ है गलती से, यहां ये माइनस है यहां, सॉरी ये माइनस यहां नहीं है, माइनस ये बीच में लगा है। तो box vector A minus B, vector B minus C, vector C minus A किसके बराबर है? जीरो के बराबर। Two box A B C, box A B C का स्क्वायर, नन ऑफ दिस। जल्दी से बचाएं क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का क्या है आंसर? क्वेश्चन नंबर फोर का इसमें भी बहुत लोगों ने गलत दिया है कुछ, लेकिन मैक्सिमम लोगों ने सही दिया है। <clears throat> हाँ, चौथे का जीरो, चौथे का क्या होगा? जीरो। कई बार पूछा हुआ सवाल है। क्या होता है? Box A minus B, B minus C, C minus A, ये जो होता है वो जीरो के equal. Box A plus B, B plus C और C plus A, C plus A जो होता है वो होता है टू बॉक्स ए बी सी होता है। और box A cross B, B cross C और सी क्रॉस ए जो होता है वो होता है बॉक्स ए बी सी का स्क्वायर होता है। तो हम माइनस वाला पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? माइनस वाला, तो माइनस वाले का क्या जीरो आंसर होगा। ठीक, चौथे का ऑप्शन नंबर ए। अब इक्यावन रुपया के कौन भागीदार हैं वो तो थर्सडे को पता चलेगा, क्योंकि इतना फास्ट कमेंट हो रहा है, इतना ज्यादा आप लोग उत्साह से पार्टिसिपेट कर रहे हैं कि आंसर बता, नाम बता पाना अभी तो पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए आपको तीन दिन का इंतजार करना होगा। <coughs> क्वेश्चन नंबर पांच, if f of x is equal to mod of x minus 3 plus mod of x minus 2, then f dash minus 7, then f dash minus 7 किसके इक्वल है? जीरो है, टू है, माइनस टू है, इनमें से कोई नहीं है। इस तरह के सवाल भी अक्सर पूछे जाते हैं आपसे। जल्दी से बताएं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का। फिफ्थ का डी आ रहा है, ए आ रहा है, बी आ रहा, मतलब तुक्का मत लगाइएगा। जितने क्वेश्चंस इसमें पूछे जा रहे हैं सब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से very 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 important questions होते हैं, <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होता है आपका।
बहुत, अरे वाह, एकदम बहुत उत्साह से एकदम आंसर तो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ऐप क्रैश ना कर जाए जिस गति से आ रहा है। <clears throat> क्या होगा? सी होगा। ऐसे तो इस क्वेश्चंस को करने का प्रोसेस जो होता है बड़ा लंबा होता है, लेकिन उसका ट्रिक आपको अक्सर पढ़ाते समय बताए हैं। क्या बताए हैं? बस केवल आपको क्या करना है, जिस पे एफ डैश पूछ रहा वो रख करके देख लीजिए। तो y माइनस सात रखेंगे तो माइनस सात माइनस तीन माइनस दस, मॉड के अंदर नेगेटिव आ रहा है तो मॉड माइनस, मॉड हट करके माइनस लगेगा। माइनस सात माइनस दो ये भी नेगेटिव होगा तो माइनस एक्स माइनस टू आ जाएगा। तो minus x plus three minus x plus two minus two x plus five, तो d y by d x जो होगा वो माइनस टू के बराबर होगा। एक्चुअली दो से कम या तीन से ज्यादा पे प्लस दो होगा, दो से तीन के बीच में d y by d x यहां जीरो होगा, और <clears throat> हाँ दो से कम, चल ये समझ गए होंगे उम्मीद करते हैं। चल तो ये जिस उतना पूरा डिटेल से करने की जरूरत नहीं होती, देखो और टिक लगाओ वाला सवाल होता है, कई बार आपसे पूछा गया, पॉजिटिव निगेटिव वाला केस देखना पड़ेगा आपको। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपने भी प्रीवियस ईयर्स देखा होगा तो इस तरह का देखे होंगे, अक्सर सवाल आपको दिखाई देता है, अक्सर मिल जाता है, जो या तो हम लोग बहुत देर में करते हैं, बहुत टाइम लगाते हैं, या फिर गलत कर देते हैं। If area bounded by curve y square is equal to kx and x square is equal to ky is 3 square units, then value of k, then value of k क्या होगा हमारा? <clears throat> दो कर्व है हमारा, y square is equal to kx and x square is equal to ky, इन दोनों के बीच जो घिरित क्षेत्रफल है वो तीन वर्ग इकाई है, तो k का मान कितना होगा, k का मान कितना होगा ये आपको बताना है। फिर बहुत सारा आंसर है, लेकिन बहुत सारी गलतियां भी हैं, <clears throat> बहुत सारे लोग गलत भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग, इतनी गलतियों की उम्मीद तो नहीं होती है। बस इतना ध्यान रखिए कि इक्यावन रुपया के चक्कर में तुक्का मत लगाइएगा, क्योंकि ये आदत फिर आपको सफल होने एग्जाम में नहीं देगा। मेरी मेहनत और आपकी मेहनत दोनों बेकार हो जाएगी। इक्यावन रुपया इसलिए रखा गया है कि आप तैयार रहें, इसके चक्कर में आप पढ़ें, जिससे कि फाइनल जो इनाम मिलना है एग्जाम में आपका सिलेक्शन वो आपको मिले, और आपको भी मिले, मुझे भी मिले। क्या होगा? प्लस माइनस थ्री, क्या होता है, y square is equal to four A x और x square is equal to four b y है, तो इसका एरिया जो हो जाता है sixteen a b by three हो जाता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, सोलह ए की जगह के बाई फोर, बी की जगह भी के बाई फोर बटे तीन बराबर तीन, सोलह सोलह कट गया, के स्क्वायर बराबर नौ, तो के का मान प्लस माइनस तीन आएगा, के की वैल्यू प्लस माइनस थ्री। चलिए बहुत लोगों ने दिया, लेकिन मतलब उतनी ज्यादा गलतियां थी जिस जितनी की उम्मीद हम नहीं कर रहे थे। Question number seven, if A is a square matrix of three cross three, A कोई वर्गाकार आव्यूह है थ्री क्रॉस थ्री का आपका, determinants of A five, A का जो सारणी का मान दिया है पांच, तो पूछ रहा है determinants of adjoint of adjoint of A, determinants of adjoint of adjoint of A किसके बराबर है, ये आपसे पूछा जा रहा है। जल्दी से बताएं क्या होगा। पांच का स्क्वायर, पांच पर पावर तीन, पांच पर पावर चार, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा, determinants of adjoint of adjoint of A पूछ रहा है। अरे बाप रे बाप, determinants of adjoint of adjoint of A, दो बार एडजॉइंट लगा हुआ है, दो बार एडजॉइंट लगा हुआ है। तेजी में के चक्कर में बहुत लोग गलत आंसर दे रहे हैं भाई, बहुत लोग। क्या होगा, सातवें का C, five to the power four, क्या होता है इतने के बराबर, determinants of A to the power n minus one का स्क्वायर, एन की जगह तीन है, एन की जगह तीन है तो तीन माइनस एक का स्क्वायर यानी कि कितना, <clears throat> ये हो जाएगा पांच पर पावर चार यानी कि 625 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 625 हो जाएगा हमारा। <clears throat> चलिए, इतने लोग गलत आंसर कैसे काम चलेगा भाई एग्जाम, उसके बाद कहेंगे गुरुजी सिलेक्शन रुक गया, एक नंबर से रुक गया, दो नंबर से रुक गया। तो इसी तरह के क्वेश्चंस आप लोग अक्सर गलती कर डालते हैं। <clears throat> अब यहां ये गलत होगा, पैसा ना मिलेगा तो आपको याद रहेगा, और ऐसा हुआ तो समझेंगे इस क्विज शो का मेरी मेहनत का और मेरे पैसे का, मेहनत का और मेहनत के पैसे का <clears throat> क्या परिणाम मिल गया, अच्छा परिणाम मिल गया कि वहां आप एग्जाम में गलत नहीं करेंगे। सातवें का, चलिए सातवें कहानी भी खत्म, समझ गए होंगे सातवें का सी नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ में की ओर आते हैं।
If a leap year selected at random, then probability of year contain 53 Sunday और Friday. 53 Sunday और Friday. एक लीप ईयर को अगर यदृच्छया चुना जाए, ठीक, तो तिरपन शुक्रवार या रविवार होने की क्या संभावना है? तो तिरपन शुक्रवार या रविवार होने की क्या संभावना? एक बटा सात, दो बटा सात, तीन बटा सात और नन ऑफ दिस, यानी कि इनमें से कोई नहीं, इनमें से <clears throat> कोई नहीं हमारा। आठवें का Subhash Yadav B C A B C सब कह रहे हैं। चलिए चलिए जल्दी से और लोग भी आंसर दे देंगे। <clears throat> मोदी लेफ्ट, अरे बाप रे, अरे मोदी जी भी आ गए हैं क्या? ओहो, नमस्कार मोदी जी। <clears throat> मोदी जी भी आ गए आज मेरा क्विज शो खेलने के लिए। वाह, अहो भाग्य हमारे जो मोदी जी पधारे। क्या होगा answer? D, none of this. इसका आंसर क्या होगा? डी होगा, नन ऑफ दिस होगा, इनमें से कोई नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं होगा हमारा, इनमें से कोई नहीं। <clears throat> 53 दो दिन यहां क्या कह रहा है? संडे और फ्राइडे कह रहा है। क्या कह रहा है? संडे और फ्राइडे हमारा, संडे और फ्राइडे। तो संडे फ्राइडे तो दोनों, अच्छा नहीं, नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक सॉरी सॉरी सॉरी, संडे और फ्राइडे, तो यहां पर क्या दो बटे सात, संडे और फ्राइडे हमारा, तो probability of Sunday plus probability of Friday और minus probability of Sunday intersection Friday, Sunday intersection Friday हमारा, ठीक। तो संडे की अगर बात करें हम, तो संडे कब कब आएगा? जब संडे मंडे आ जाए या फिर <clears throat> तो दो बटे सात आएगा। फ्राइडे की बात करें तो ये भी दो बटे सात आए, थर्सडे फ्राइडे आ जाए या फ्राइडे सैटरडे आ जाए, ठीक। और संडे फ्राइडे दोनों की बात करें तो जीरो, तो आंसर जो आएगा वो चार बटे सात आएगा। आंसर जो आएगा वो चार बटे सात आएगा, यानी कि डी नंबर। वही आपको बताया, सी नहीं डी नंबर। संडे और फ्राइडे दोनों एक साथ तो आ ही नहीं सकता, इंटरसेक्शन बाकी बचा हुआ दो दिन, या तो संडे फ्राइडे दोनों, सैटरडे संडे आ सकता है, सॉरी सैटरडे संडे आ सकता है, संडे मंडे आ सकता है। यहां संडे और फ्राइडे की बात करें तो संडे और फ्राइडे तो कभी पॉसिबल ही नहीं है ना, तो आंसर क्या आएगा इसका? चार बटे सात आएगा, चार बटे सात इसका आंसर आएगा हमारा। <clears throat> क्लियर है? उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे सब लोग।
चलिए अगले नंबर की ओर बढ़ते हैं, क्योंकि कभी भी दो दिन बचा लगातार होगा ना, फ्राइडे संडे थोड़ी हो सकता है, फ्राइडे सैटरडे हो जाए, थर्सडे फ्राइडे हो जाए, संडे मंडे हो जाए, सैटरडे मंडे <laughs> हो जाए हमारा। तो इसमें किन्हीं का आंसर सही था नहीं, किन्हीं का भी आंसर सही नहीं था टाइम से। क्वेश्चन नंबर एट का किन्हीं का भी आंसर सही नहीं था, किसी का भी आंसर सही नहीं था। इसके इनाम के हकदार कोई नहीं बनेंगे, कोई भी नहीं, कोई भी इसका आंसर सही नहीं दे पाया था। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करें हम। If f of x is equal to tan x is decreasing function, f of x tan x जो है वो डिक्रीजिंग कब होता है? फर्स्ट क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में, ठीक है, ऑल क्वाड्रेंट में, नन, इनमें से कोई नहीं। नौवें का जल्दी से बताइए, f of x tan x जो है वो डिक्रीजिंग कब होगा? टेन एक्स जो है वो डिक्रीजिंग फंक्शन यानी ह्रासमान फलन कब है? ह्रासमान फलन कब होगा इसका? तो हाँ चलिए, बहुत लोगों ने तो आंसर जिन्होंने डी दिया है उन सबका सही है। जो सबसे पहले कौन दिया वो भाग्यशाली विजेता कौन है वो तो थर्सडे को पता चलेगा, वो थर्सडे को, क्योंकि टेन हमेशा क्या होता है, इंक्रीजिंग होता है। टेन का ग्राफ बनाते हैं तो zero pi by two pi three pi by two two pi five pi by two minus pi by two, तो इसका ग्राफ जब आप बनाते हैं तो ये बनता है ग्राफ टेन का, ये बनता है ये, तो हमेशा नीचे से ऊपर ही जाता है, चाहे फर्स्ट क्वाड्रेंट हो, चाहे थर्ड हो, चाहे फोर्थ हो, टेन ऑलवेज इंक्रीजिंग होता है। टेन जो होता है always increasing and cot always decreasing होता है, ठीक है। अपने डोमेन में ये हर जगह बढ़ेगा ही और कॉट अपने डोमेन में हर जगह घटेगा ही ये हमारा, ठीक। तो इसका नन ऑफ दिस, इसका भी क्या होगा, नन ऑफ दिस होगा। इसमें बहुत लोगों ने सही जवाब दिया है, लेकिन फिर भी उम्मीद के मुताबिक सही जवाब हमें नहीं दिखा। इतना फास्ट हो रहा है कि उतना तो खैर मैं नाम सबका नहीं पढ़ पाऊंगा। तो चलिए आखिरी क्वेश्चंस के लिए रेडी हो जाएं, आखिरी क्वेश्चंस के लिए रेडी हो जाएं। मोदी जी ऐसे करेंगे तो राजनीति नहीं है मोदी जी, ये मोदी जी ये राजनीति नहीं है कि हाँ राजनीति दसवां हमने बोला नहीं, आपने आंसर भी देने लग गए, ठीक। तो मोदी जी राजनीति को वहीं रखिए, यहां पढ़ाई की बात है यहां, ठीक। यहां क्यों राजनीति आप करने लग रहे हैं मोदी जी? हाँ दसवें का सी आ गया, मोदी जी का आ भी गया, वाह मोदी जी। <clears throat> मोदी जी हो करके फिर पप्पू वाला काम क्यों कर रहे हैं? ऐसा ना करें।
<coughs> चलिए अगले लास्ट क्वेश्चंस की बात हम लोग करें। Question number 10, if N S is equal to 3 then number of commutative binary operation on S, binary operation on S क्या होगा हमारा, जल्दी से बताइए क्या होगा। Number of binary of commutative binary operation पूछ रहा है, कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन, जल्दी से बताएं। Commutative binary operation, binary operation चाहिए और वो कम्यूटेटिव होना चाहिए। हाँ सही है, दसवें का क्या <clears throat> power में एन स्क्वायर माइनस एन, तो एन की जगह 3 है, 3 का स्क्वायर 9, 9 माइनस आठ, <clears throat> ठीक, 3 पर पावर 6 आ जाएगा, 3 पर पावर 6 यानी कि 729, 703 पर पावर 6 कितना, 729 हमारा, तो इसका कितना ऑप्शन नंबर 729, दसवें का सी। तो चलिए आज की कथा समाप्त हुई। आज <clears throat> जिन लोगों जो भी भाग्यशाली विजेता हैं, हमें नहीं लगता दसों प्रश्न का एक तो किसी के ने दिया ही नहीं, आठवें का तो किसी का सही नहीं है, तो आज भी वो हीरा मुझे नहीं मिला जो 1100 रुपया जीत सके, 1100 रुपया जीत सके। चलिए तो थर्सडे को आप करेंगे, आपको थर्सडे को या कल ही आपके पास कॉल चला जाएगा। जो जो विजेता होंगे वो एक अपना खूबसूरत सा फोटो, खूबसूरत सा फोटो दे देंगे और अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम दे देंगे, पे फोन नंबर, मतलब जिस पे भी पैसा मंगाना होगा वो नंबर वो अपना दे देंगे, ठीक। और अगर वो कुछ संदेश देना चाहते हैं तो वो भी दे देंगे, ज्यादा नहीं, 20-25 सेकंड का, कि ये क्विज शो आपके लिए बेनिफिशियल है कि नहीं, मतलब ये क्या, इसमें क्या लाभ आपको मिल रहा है, ये भी आप उस दो मुश्किल 20-25 सेकंड के वीडियो में आप जरूर बताएंगे। <clears throat> शायद ये यूट्यूब का कहें, मतलब पहला क्विज शो होगा इधर कहें, जिसमें बहुत सारे इंस्टीट्यूट चल रहे हैं, कहीं इस तरह का सब जगह फीस लिया ही जाता है, यहां भी लिया जाता है, लेकिन लिए जाने के साथ साथ यहां आपको दिया भी जा रहा है। तो फिर तीसरे के लिए अगले हफ्ते फिर से तैयार होकर के रहिएगा। फिर मैं बताता हूं, इसका उद्देश्य बस केवल इतना है कि आप पढ़ाई पे जोर लगाए रहें, लगे रहें, टच में आप बने रहें। कि अभी योगी बाबा तो नहीं ले रहे हैं परीक्षा, तो हम ही हर हफ्ते परीक्षा लें कि आपका मन उचाट ना हो। अब इतनी सैलरी तो मैं नहीं दे सकता हूं, लेकिन भाई जो भी आएगा फर्स्ट उसको कुछ <clears throat> दिया जाए उसमें। चलिए, जय हिंद, जय भारत। बाकी कल फिर अपने क्लास के टाइम पे हम लोग मिलते ही हैं। अच्छा। <coughs> क्वेश्चन का कोई पहले आंसर देता तो डिस्क्वालीफाई हो जाता, उसका कोई मतलब ही नहीं है, वो डिस्क्वालीफाई ऑलरेडी है, तो उसके लिए आपको टेंशन देखने की जरूरत नहीं है, वो मेरी समस्या है। तो पहले जो देते हैं वो <clears throat> दिए। चलिए।